गडियो गणाई रही छे राम लल्ला ना प्रान प्रतिस्टा मोहत सवनी त्यारे संतो महंतो छे ए भूमी जवाना छे के जिया बगवान श्री रामेनों जे स्पंदन छे तेनी अनुभूती करवा माटे आ तमाम जे साधू महंतो छे तेवो जही राया छे खासकरी ने अपनी आसी क्षण ना साक्षी आप बनी रहा छो भगवान श्री राम नी असीम कृपा छे पांसो बरस नी लड़त और हिंदुओं नी आजे बिजे थाई छे असात्तू पर सत्त नी बिजे थाई छे पांसो बरस में लाखों आवराजी लाखों लोगों जे सहीत है छे राम भक्त तो इमनी आत्माने वास्त्तिविक आजे इमने सांती मड़ी छे इमने परवार जनोंने पड़ भगवान पोताना धाम में राक से हूँ ये मानूछ हूँ के हमें बदा जे आज आ लाव राम जी मंदिर प्रतिष्टान और राम मंदिर नों मड़ी रहो छे तो हूँ प्रतिष्टान नवीर राम मंदिर में हूँ आईसु त्यारे तमने फरी ते आउसर आपीशू आ भगवान स्री रामनी लीला छे रामनी किरपा छे और भारतनी हिंदू संस्कृती और विसिंदू परसात नों बलदान असोक सिंगलती लगाए बड़े-बड़े महारा थी ओब शिंदू परसात वजरंग दल और सरी साधू संतो और सरी या सश्वी मुख मंत्री प्रदान मंत्री स्री मोधी साभी ने याश या पूरो आखों इमने यास मडे छे के इमने हाथ ती प्राण प्रिष्टिष्टा थावानी छे इवे राम मंदीर मुक्त करायू छे बारत नी भूमी संतों महंतों नी भूमी केवामा आवती होई छे अने आज जे एतियासित शन छे करनके संतों महंतों नी तपस्चर्यानु जे फड़ छे ते आपने आप 22 जानुवार ये मडवानु छे जो लगभग 500 वरस पछी अने सित्यों तेर जिटला युद्धों अने 134 वरस नी लांबी प्रक्रिया बाद कानुनी प्रक्रिया अने लगभग 4 लाग जिटला कार सेवकोई बलीदा नाइपा जेमा देवरा बाबा थी मांडी अने अशोक सिंगल जी जेवा महा पुरुषों ने उतकव ए दिवसे साची स्रदानली ये पाशे अने 22 जान्योरी 2024 नो दिवस एक्षण ये गणी सनातन धर्मावलंबियो ने भारत वर्ष माटे एक गवरवनो विशे अने अभीव्यक्ति करता पन अनुभूती नो विशे साबित थशे अने जेनू श्रे उतकव बद्दाये श्रीफलों फोड़ा श्रीफल ना फुटु नरेंद्रबाय मोदी है तो मुम्किन है आकारिय सित्थेरियो छे जेनो गवरव भारत वर्ष ने सनातनियों माटे छे जे गवरवनी जे अनुभूती छे ते तमाम महा मंदलेश्वार अनुभवी राया छे आपनू शुके उच्छु रादे रादे भगवान के प्रतिष् प्रवेश कर रहे हैं और नए कलेवर में जब प्रवेश का यह जो माहौल है वो इतना सुंदर और सुखद है कि जिसकी व्याख्या नहीं की जा सकती है क्योंकि भगवान की व्याख्या करने के लिए शेश और सारदा की वाणी वी कम पड़ जाती है तो हम तो शाधारण है तो हम कैसे व्याख्या करें और कैसे बताएं क्योंकि जो दिल के भाव हैं वो जवां से व्याख्या नहीं की जा सकते क्योंकि जो दिलों के भाव होते हैं वो रोम रोम खिल रहा है जैसे स्रिधाम रंदावन के रास के समय कण कण में कृष्णों और रादा थे ऐसे आज भगवान का जब नया कलेवर हो रहा है तो ऐसे लग रहा है कि अयुद्ध्या के लिए प्रस्थान करते हुए हमारे रोम रोम में राम राम एक धुनी चल रही है उचारित हो रही है और वो पूरे वायू मंडल में दीख रही है एरपूर्ट पे दीख रही है संत मह करती है यही सकते है। दीदी, रोम रोम माला राम वसे हा च्छेए, आपना एतियासिक श्न सक्षी बनवा मने जहीय रहा है छो, के भी आणू खर. खरेखर बहु एतिहासिक गडिना साक्सी बनुवा आमें सवजेरी आछे त्यारे रदै खरेखर पुलकित थही रियो छे के सवभाग्य शाड़ी छी आमें लोको अटला बधा संतो एक साथे एरपोर्ट उपर जरे भेगा थी आछे अमने तो हम लागे रियो छे कि जाने आयाँ जमीनी कुम्भ आ एरपोर्ट उपर लागे रियो छे एटले खरेखर आपने सवभाग्य शाड़ी छी है के आपड़ा पुर्व जुए मंदिरों ने तुर्टता जुया छे आपड़ी आंख मंदिरों ना निर्मन जुए रही छे एन आथी विशेश बिजी खुशी कोई वहेज ने आजे तो हमदावाच शहर नुझे एरपोर्ट छे ते राम माई बनी गयुँछे तो एक राम लल्ला नो जैकोश थाई जाई तो आप जोई राया छो त्यारे साधू संतो छे ते राम नगरी अयोध्या नगरी जवा माटे निकड़ी राया छे अने तमाम लोकों ना रोम रोम मा त्यारे राम वस्या छे कैमरा में अउनीश्ती वारी साथे राजल बारोट एबी पेस मीताम दावाद